हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर है वो आज शाम को आपके लिए क्या फील कर रहे थे। ठीक है, रीडिंग का टॉपिक हमारा यही है कि आज शाम वो आपके लिए क्या फील कर रहे थे, क्या उनके इमोशंस रहे, फीलिंग्स रहे, जज्बात रहे, सारी चीज़ें हम आज की अपनी इस रीडिंग में देखेंगे। ठीक है, तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं क्या कार्ड्स बताते हैं आपके आपके पार्टनर के बारे में। ओके, सो फोकस, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स। ओके, प्लीज़ मुझे गाइड करें एंजल्स। ओके, प्लीज़ मुझे गाइड करें। ओके, ठीक है। Okay, reaching out, fears of coming together, marriage, love beliefs, okay, travelling and dating का कार्ड है। Okay, bottom of the deck, get to know each other. Okay, cards को क्लियर करते हैं। प्लीज़ मुझे गाइड करें यूनिवर्स। रीचिंग आउट का कार्ड क्यों है यहाँ पे? फोकस कीजिए आप अपने पार्टनर के ऊपर। ओके, फोकस अच्छा रहेगा, कार्ड्स निकलेंगे जल्दी। ओके, प्लीज़ गाइड करें। Okay, ace of cups, hierophant and है मेरे पास मैजिशियन की energy. Okay, bottom of the deck temperance का कार्ड है। <clears throat> यहाँ मुझे ये फील हो रहा है आपके एनर्जी के अनुसार से, देखिए आपके जो पार्टनर है ना, आपको रीच आउट करना चाहते हैं ये पर्सन, ठीक, आपसे ये पर्सन मिलना चाहते हैं, आपसे ये पर्सन बातें करना चाहते हैं। बातें किस बारे में और मिलना किस बारे में, तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर जब भी आपको देखते हैं इनके अंदर एक पॉजिटिविटी आती है, एक पॉजिटिव सा मन, पॉजिटिव सी एनर्जी फील होती है आपके पार्टनर को। मुझे ऐसा फील होता है कि आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी सोचते हैं, डीप लेवल में सोचते हैं, डीपली इनकी फीलिंग्स, इनके इमोशंस नज़र आ रहे हैं मुझे। मुझे ऐसा भी फील होता है जैसे कि आपके जो पार्टनर है ना, देखिए यहाँ पे एक, एक तरीके की ऐसी एनर्जी फील हो रही है जहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर जल्द से जल्द आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं, जल्द से जल्द ये पर्सन जल्द से जल्द जो है ना यहाँ पे कांटेक्ट करना चाहते हैं, जल्द से जल्द ये पर्सन आपकी तरफ आना चाहते हैं। एक न्यू बिगनिंग की एनर्जी मुझे काफ़ी क्लियरली दिखाई दे रही है, न्यू बिगनिंग क्लियरली दिख रहा है यहाँ पे। ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर आपको लेकर के पूरी तरीके से एक जो होता है ना कि लाइफ में इन्वॉल्व होना चाहते हैं या आपके साथ इन्वॉल्व होना चाहते हैं। मुझे यहाँ पे काफ़ी क्लियर दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर आपको एक बेहतरीन सा पर्सन मानते हैं या कहें तो एक बेहतरीन सी एनर्जी के साथ आपको देखते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। मुझे दिख रहा है हायरोफेंट की एनर्जी, हायरोफेंट की एनर्जी भी काफ़ी क्लियर दिख रही है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आ, आपके पार्टनर आपको लेकर के हायरोफेंट की एनर्जी में है, यानी कि कहें तो आपके पार्टनर एक एक तरीके से जो कहते हैं ना कि आपके साथ स्पिरिचुअल कनेक्शन फील करके, है ना, तब ये पर्सन आपके साथ आना चाहता है। ये पर्सन स्पिरिचुअल कनेक्शन को फील कर रहे हैं। जो भी कनेक्शन है ना आप दोनों के बीच में, पास्ट लाइफ कनेक्शन है या ये कनेक्शन में क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं कि यस आपके पार्टनर के अंदर है, आपके पार्टनर उन सारी चीज़ों को सोचते हुए या फील करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर की फीलिंग्स, आपके पार्टनर का इमोशंस काफ़ी क्लियर वे में दिख रहा है और क्लैरिटी के साथ जो है ना यहाँ पे दिख रही है। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को जो प्यार है, जो मोहब्बत है, जो इकरार है, है ना, वो इकरार जो है ना आपके पार्टनर आपसे करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है ना कि आपके पार्टनर आपको एज अ लाइफ पार्टनर के रूप में अभी फ़िलहाल देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है एक नई शुरुआत कह सकते हैं या कहें तो शादी के मैटर को लेकर के आप दोनों मिले थे तो वो शादी का मैटर आगे बढ़ता हुआ भी दिख रहा है। यस, आज शाम को आपके पार्टनर पर्सनली आपसे मिलने की चाहत में रहे हैं और मिल करके जो भी अपने गिले शिकवे हैं, है ना, वो गिले शिकवे जो है ना आपके पार्टनर को दूर करना है आपसे। ओके, सो ये एनर्जी काफ़ी हद तक फील हो रही है मुझे। ओके, प्लीज़ मुझे गाइड करें एंजल्स।
Okay, knight of swords, temperance, eight of cups. Okay, so यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आप दोनों का मिलना, यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को जो है ना थोड़ा सा डर लग रहा है कि अगर मिले, बातें करे, कुछ ऊंच नीच है ना, कुछ बातें हो जाएं तो फिर क्या होगा। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को जो है ना उसी चीज़ का डर लग रहा है। यहाँ पे आपसे तो पहले, सबसे पहले ये पर्सन अलग नहीं होना चाहते हैं, किसी भी, किसी भी कीमत पे ये पर्सन अलग होना ही नहीं चाहते हैं, किसी भी कीमत पे ये पर्सन आपसे दूर नहीं होना चाहते हैं। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना आपको लेकर, अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के काफ़ी क्लियर हैं, काफ़ी क्लियर वे में जो है ना ये पर्सन, अ, बातें करते हुए दिख रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है जैसे आपके पार्टनर आपके साथ बैलेंस इसलिए भी बनाना चाहते हैं क्योंकि इनको लगता है कि आप और ये दोनों एक ही, अ, मंजिल के मुसाफिर हो, है ना, यानी कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हो और दोनों को, दोनों का ड्रीम भी एक है और दोनों को एक दूसरे के साथ भी काफ़ी अच्छा लगता है। लेकिन यहाँ पे थर्ड पार्टी, अ, का डर थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि आप दोनों के बीच में कोई थर्ड पार्टी ना आ जाए, उसको लेकर के आपके पार्टनर थोड़ा इनसिक्योर फील कर रहे हैं, ठीक है। इनसिक्योरिटी नज़र आ रही है मुझे, बस थोड़ी सी, बस थोड़ी सी इनसिक्योरिटी दिख रही है मुझे। ऐसा मुझे दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो जो कहते हैं ना कि, अम, सब कुछ कर दिया, सब कुछ होने के बाद से, है ना, ये चीज़ें होती हैं। तो यस, आपके पार्टनर के अंदर भी मुझे कुछ इसी तरीके की एनर्जी फील हो रही है। आपके पार्टनर एट ऑफ कप्स की एनर्जी में है, यानी कि कहें तो आपके पार्टनर काफ़ी उदास हैं, काफ़ी परेशान हैं, काफ़ी, अ, परेशान वाली एनर्जी दिख रही है मुझे। और ऐसा भी दिखता है जैसे कि आपका और आपके पार्टनर के बीच का जो भी रिश्ता है ना, यो, ये प्योर लेवल पे होना चाहिए, ठीक है। सो प्योर लेवल पे ये पर्सन का रिश्ता जो है ना आपके साथ होना चाहिए, ये पर्सन, अ, को लगता है या लगता था, ठीक। लेकिन यहाँ पे कुछ ना कुछ चीज़ों का बिगड़ जाने से, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आ जाने की वजह से यहाँ पे रिश्ते में थोड़ी सी, अ, प्रॉब्लम हो गई है। सो ये पर्सन फील कर रहे हैं, थोड़ा सा उदास भी हैं, थोड़ा अपने आप को ये फील कर रहे हैं कि अब आगे बढ़ना होगा, लाइफ में अब आगे बढ़ना होगा, एडजस्ट करना होगा, है ना। तो वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं, एडजस्टमेंट करते हुए आप दोनों ही मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। प्लीज़ मुझे गाइड करें एंजल्स। ओके, मैरिज, डेविल की energy, seven of wands and a nine of swords. ओहो, बात ये है, हो सकता है मैरिज से रिलेटेड ही बात हुई थी आप दोनों के बीच में। चांसेस हैं मैरिज से रिलेटेड या कमिटमेंट से रिलेटेड बातें हुई थी, जिसकी वजह से, जिसके आ, पूरे ना होने की वजह से या जिसके सही ना होने की वजह से आ, आप दोनों ही कहीं ना कहीं परेशान रहे, कहीं ना कहीं आप दोनों ही बहुत ज़्यादा एडजस्ट नहीं कर पाए और प्रॉब्लम्स का सामना यहाँ पे करना पड़ा। मुझे यहाँ पे ये दिखता है कि आप दोनों के बीच में कहीं ना कहीं कुछ इश्यूज़ हुए हैं, कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स हुए हैं, जिसको लेकर के यहाँ पे आप दोनों के बीच में रिश्ता ही टूट गया और बात आगे ही नहीं बढ़ पाई, जिसकी वजह से आप दोनों ही काफ़ी अलग हो गए, दोनों का एक दूसरे के साथ कनेक्शन टूट गया। ऐसी फीलिंग्स दिख रही हैं मुझे। ऐसा लग रहा है जैसे कि इस रिश्ते को बनाने के लिए बहुत मेहनत भी की गई थी, बहुत एफर्ट्स भी डाले गए थे, आपने भी किए थे, लेकिन वो एफर्ट्स कहीं परिपूर्ण नहीं हुए, है ना। तो वो नज़र आ रहा है मुझे आपके और आपके पार्टनर के बीच में थोड़ा सा वो प्यार मोहब्बत है ना, वो आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है मुझे। क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको लेकर, अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के काफ़ी क्लियर वे में जो है ना यहाँ पे आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए, लेकिन यहाँ पे यही है कि निगेटिविटी इतनी ज़्यादा है, या कहता हूँ मैरिज का मन तो बहुत है, लेकिन अब ऐसा हो चुका है कि मैरिज अब पॉसिबल ही नहीं है। आपके पार्टनर को लगता है कि मैरिज तो अब पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबिलिटीज़ ही नहीं है कि मैरिज हो पाएगा, है ना। वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है यहाँ पे। ऐसा लगता है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में मैरिज का जो एनर्जी है ना, ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर वो कर नहीं पाएंगे अब, क्योंकि अब इनके अंदर ना तो स्ट्रेंथ बची है, ना ही पावर बची है और ना ही आ, मतलब आ, किसी से लड़ने की चाहत है, है ना। तो आपके पार्टनर के अंदर कहीं ना कहीं वो चीज़ें जो है ना बहुत प्रॉब्लमेटिक है, बहुत दर्द आ, देती हुई दिखाई दे रही हैं, बहुत फील होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। सो वो एनर्जी मुझे दिख रही है आपके कार्ड्स में। ओके, लव बिलीफ्स का कार्ड क्यों है यहाँ पे? Okay, the emperor, queen of swords and queen of pentacles. Yes, यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स का, सॉरी एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के अनुसार से देखिए जो भी है जैसा भी है, थोड़ा प्रॉब्लमेटिक तो है, प्रॉब्लम के साथ तो ये सारी चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। और मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर थोड़ा सा अपना जो भी है, आ, देखो प्यार है तो प्यार दिखाएंगे, लेकिन ये पर्सन का मुझे लगता है कि देखो क्या है ना कि इनके अंदर भी अपना ईगो प्रॉब्लम है, या अपने मतलब आपके सामने आने पे थोड़ा सा एक होता है ना कि बोलती बंद हो जाती है किसी किसी की, तो वैसा ही कुछ मुझे नज़र आ रहा है। मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि रिश्ते में काफ़ी प्रॉब्लम्स आई हैं, रिश्ते में काफ़ी इश्यूज़ आए हैं, रिश्ते में काफ़ी जो एक होता ना कि चीज़ें ख़राब होती हुई दिख रही हैं, रिश्ता सही होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। ऐसा दिखता है जैसे कि आप दोनों के बीच में वो प्यार मोहब्बत होना चाहिए, ज़रूरी है, आगे बढ़ना ज़रूरी है, रिश्ते में सब कुछ मैनेज हो सकता है। लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि कहीं ना कहीं धीरे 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 करके जो है ना ये रिश्ता आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। देखिए आज शाम को मैं देखूँ तो आपके पार्टनर काफ़ी अपने अंदर पेशेंस रखे हुए हैं, है ना, अपने मन को कंट्रोल कर रहे हैं, मन को कंट्रोल करते हुए ये पर्सन मुझे नज़र आ रहे हैं या आ रही हैं। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आप में काफ़ी भरोसा है आपके पार्टनर को, आप में काफ़ी विश्वास भरा हुआ है आपके पार्टनर को। ऐसा लगता है जैसे कि आप आ, आप जो है ना दुनिया में हर कोई इनको छोड़ सकता है लेकिन आप नहीं छोड़ सकते उनको, ठीक है। तो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है आपके कार्ड्स में, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक जो प्रॉब्लम है ना उसको जो है ना ये पर्सन सॉल्व करते हुए दिख रहे हैं। और मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक जो कहते हैं ना कि खूबसूरत सी एनर्जी या कहें तो मेंटेन करके रखना है ना, तो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है आपके पार्टनर में, ठीक। आपके पार्टनर आपको एज अ लाइफ पार्टनर देख रहे हैं और हो सकता है कि थर्ड पार्टी इसमें इनकी मदर हो, ख़ास चांसेस हैं कि इनकी मदर ज़्यादा हो। ये पर्सन को आपके प्यार पे भरोसा है, अपने प्यार पे भरोसा है। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे कि अब जो है ना ये प्यार का भरोसा या प्यार वाली फीलिंग्स इमोशंस थोड़े से है ना वो मैनेज करने वाले हैं, ठीक है। The lovers, page of pentacles, three of wands. Yes, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना आ, कितनी भी परेशानी है, कितना भी बर्डन है, कितना भी जो है स्ट्रेस है, ये पर्सन हैंडल कर लेंगे। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि ये पर्सन हैंडल कर लेंगे और इंतज़ार जो है, इंतज़ार में जो है ना ये जो रातें कटती हैं ना, ये इंतज़ार के पल है ना, ये कहीं ना कहीं इंतज़ार के पल काफ़ी बड़े होते हैं। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर ट्रैवल करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ट्रैवल वाली एनर्जी है, ट्रैवल करते हुए दिख रहे हैं ये पर्सन। और मुझे ये भी फील होता है कि आपके पार्टनर जो है ना, आ, मुझे जहाँ तक लगता है कि जो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में जितने लोग हैं उतने लोगों के पार्टनर आपके तरफ आते हुए दिख रहे हैं, मुझे ऐसा फील हो रहा है ख़ास तौर से, ठीक है। सो मुझे ये दिख रहा है। और आपके पार्टनर जो है ना आपको सोलमेट भी मानते हैं, सोलमेट, ठीक है। क्या है ना कि देखो, जब दो पर्सन एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं ना, तो ये फीलिंग्स आना ज-, आ, मतलब जाहिर सी बात है। आपके पार्टनर के दिल में, दिमाग में मतलब आपको लेकर के काफ़ी थॉट्स बनते हैं, काफ़ी कुछ चीज़ें होती हैं, काफ़ी फीलिंग्स, इमोशंस, है ना, ये होते हैं। सो यस, आपके पार्टनर आपको लेकर के बहुत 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 ज़्यादा फील करते हैं। ये पर्सन की एनर्जी मुझे क्लियरली दिख रही है। ये पर्सन जो है ना आपको लेकर के एकदम से जो कहता है ना कि आ, क्लियर हो चुके हैं कि यस आप इनके सोलमेट हो और आपके साथ ही इनको जो है ना आगे जाना है या जो भी करना है वो करना है, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे। चलिए देखते हैं कि अब आगे क्या होगा इस रिश्ते का। ओके, दूसरे कार्ड को यूज़ करती हूँ मैं। आगे क्या होगा अब इस रिश्ते का, प्लीज़ गाइड करें यूनिवर्स। आगे क्या होने वाला है अब इस रिश्ते में, प्लीज़ मुझे गाइड करें। आगे क्या होने वाला है, प्लीज़ गाइड करें universe. Okay, wow, ten of pentacles, very nice. The magician, knight of cups, queen of swords, okay, five of pentacles, okay, bottom of the deck है king of wands. Okay, so ये कार्ड्स हैं आपके। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स की एनर्जी के अनुसार से, देखिए आपके पार्टनर और आपके बीच में कुछ ऐसी बातें होंगी आगे जा कर के जहाँ पे आप दोनों को काफ़ी कुछ चीज़ें देखने को मिलेगा। एक तो यहाँ पे दिख रहा है थोड़ा सा फाइनेंस, करियर को लेकर के थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन यहाँ पे ये भी दिखता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी है, जैसा भी है, है ना, यहाँ पे एक बहुत ही सिस्टम के साथ वर्क होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है अपनी फैमिली को मनाएंगे, आपको मनाएंगे, फैमिली को बोलेंगे बात करने के लिए, शादी के लेकर के। शादी के लिए आप दोनों के बीच में जो बातें फंसी हुई थी उन बातों को कहीं ना कहीं वो क्लियर होता हुआ मुझे नज़र आ रहा है।
मुझे ऐसी एनर्जी दिख रही है जहाँ पे आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो इश्यूज़ हैं, है ना, वो इश्यूज़ को सॉल्व होता हुआ मैं देख पा रही हूँ। देखिए मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है मैजिशियन की एनर्जी की यस, आपके पार्टनर को <clears throat> आपकी तरफ आना है या आपसे जो है ना यहाँ पे बात करनी है, या कहें तो इस रिश्ते को अब ये पर्सन दिल से मैनिफेस्ट करेंगे। दिल से ये पर्सन जो है ना यहाँ पे मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हैं और दिल से जो है ये पर्सन आपकी तरफ आते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक, मुझे ऐसा फील होता है ना कि आपके पार्टनर को आ, जो चाहिए था, है ना, जो भी चाहिए था आपके पार्टनर को, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को वो मिलेगा और आपको भी मिलेगा, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना आपके तरफ आएंगे ही आएंगे। ठीक, ऐसी एनर्जी फील होती है कि यस, ये पर्सन का मन बहुत है आपके तरफ आने का या आपसे बात करने का, आपके साथ रिलेशनशिप बनाने का। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिखता है कि ये पर्सन थोड़ा सा रोमांटिक वे में ही सही लेकिन आएंगे, बहुत परफेक्ट तरीके से ये पर्सन आएंगे, थोड़ा सा स्ट्रिक्ट डिसीज़न लेंगे अपनी लाइफ के लिए, आपके लिए। बट येस, मुझे दिखता है आपके पार्टनर के अंदर वो काफ़ी अच्छी क्लैरिटी, काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग, काफ़ी बेहतरीन सी एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। आपके पार्टनर आपको समझेंगे, मेन है समझना, है ना, तो आपके पार्टनर आपको समझेंगे, आपकी फीलिंग्स को समझेंगे, आपके इमोशंस को समझेंगे। ये पर्सन का ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये पर्सन आपको नहीं समझेंगे, है ना, ये पर्सन आपको समझेंगे, आपको सुनना पसंद करेंगे, आपको सुन कर के आपका क्या कहना है, आपकी एडवाइस क्या है या आपका डिसीज़न क्या है, आपका मन क्या है, वो थोड़ा सा फोकस करेंगे। ठीक है, सो वो एनर्जी दिख रही है मुझे। साथ ही साथ मुझे ऐसा फील होता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो एक कनेक्शन होना चाहिए, वो कनेक्शन को जो है ना थोड़ा ये पर्सन सीरियसली लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, इंजॉय करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर को मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन अपने आप को, है ना, आपके साथ जो है इन्वॉल्व करते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए, इंजॉय करना, रिलेशनशिप में आना बहुत ज़्यादा कंपलसरी एनर्जी मुझे नज़र आ रही है, जो कि दिख रही है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो प्यार है ना, जो मोहब्बत है, थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक तो है। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, प्रॉब्लमेटिक तो है। आपके पार्टनर को आपसे जो प्यार है ना वो ट्रू है, ट्रू है। ठीक है, और ये ट्रू लेवल का जो पर्सन है ना, यहाँ की एनर्जी दिख रही है कि यस, ये पर्सन एफर्ट डालेंगे, एफर्ट डालने से पीछे नहीं हटेंगे। ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे आपके कार्ड्स में। I hope reading आपके साथ रेजोनेट की होगी। सर रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और अगर आप मुझसे पर्सनल tarot reading लेना चाहते हैं या candle wax reading लेना चाहते हैं तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। ठीक, मिलते हैं फिर आपसे दूसरी रीडिंग में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye and take care.